पिछले साल विधानसभा चुनावों में तेलंगाना की सत्ता गंवाने के बाद भारत राष्ट्रीय समिति बड़े संकट से जूझ रही है। लोकसभा चुनावों में शून्य पर सिमटी बीआरएस बिखर चुकी है। बीआरएस कई बड़े नेताओं के पार्टी छोड़ने के बाद अब तक 16 विधायक गंवा चुकी है। इसमें 10 विधायक के सदस्य शामिल हैं। ये सभी पिछले साल के आखिर में हुए चुनावों में जीते थे। ऐसे में तेलंगाना में चर्चा शुरू हो गई है कि क्या बीआरएस खत्म हो जाएगी या फिर बीजेपी के साथ आकर अपने अस्तित्व को बचा पाएगी। राज्य में पहली बार सत्ता का काबिज हुई कांग्रेस अभी 10 विधायकों अपने पाले में शामिल कर चुकी है। इसके बाद सदन में कांग्रेस की संख्या बल चौसठ से बढ़कर पचहत्तर हो गया है। एक सीट कांग्रेस ने उपचुनावों में जीती थी, जो बीआरएस की महिला विधायक के निधन से खाली हो चुकी है। तेलंगाना में रेवंत रेड्डी की सरकार के बीच चर्चा है कि राज्य में कांग्रेस से मुलाकात करने के लिए बीजेपी और बीआरएस एक साथ आ सकते हैं। इसमें बीआरएस के बीजेपी के विलय होने की भी चर्चा चल रही है। बीआरएस के एक नेता से जब स्थानीय मीडिया ने पूछा था कि तो उन्हें विलय और गठबंधन की संभावनाओं से इनकार कर दिया था। वहीं एक रिपोर्ट की माने तो बीआरएस से हाथ मिलाने को लेकर बीजेपी के दो तरह के विचार हैं। कुछ नेता चाहते हैं कि केसीआर बीजेपी में आ जाए तो कुछ इसके खिलाफ भी हैं। वो चाहते हैं कि विलय की जगह पर बात गठबंधन तक सीमित रह जाए। कुछ रिपोर्ट्स में ये भी दावा किया गया है कि बीजेपी और बीआरएस के मर्ज की बातचीत काफी आगे बढ़ चुकी है। वहीं एक रिपोर्ट की माने तो राज्य में बीजेपी कुल आठ सांसद हैं। इसमें तीन सांसद बीआरएस के विलय के खिलाफ हैं। तेलंगाना में एक छत्र राज करने वाले पूर्व सीएम केसीआर एक साथ कई मोर्चों पर घिरे हुए हैं। उनकी बेटी के कविता दिल्ली शराब घोटाले के सिलसिले में जेल में है, तो वहीं दूसरी तरफ बीआरएस लगातार कमजोर होती जा रही है। केसीआर के प्रचार के बाद भी पार्टी को लोकसभा में शून्य पर सिमटना पड़ा। सत्ता पर काबिज हुई कांग्रेस लगातार विधायकों को और नेताओं को अपने पाले में कर रही है। ऐसे में बीआरएस के सामने अपने अस्तित्व को बचाने की चुनौती खड़ी हो गई है। इसके अलावा बीआरएस के सामने जो सबसे बड़ी चुनौती है वो ये है कि राज्य की राजनीति को पार्टी बचा सके। इसी के साथ कांग्रेस और बीजेपी के बीच लोगों को शिफ्ट होने से त्रिकोण की गुंजाइश पिछले कुछ महीनों से घट गई है। ऐसे में ये भी चर्चा है कि बीआरएस कांग्रेस से लड़ने के लिए बीजेपी के साथ हाथ मिला सकती है। पिछले दिनों जब केसीआर के बेटे केटीआर पार्टी छोड़ने वाले विधायकों को अयोग्य घोषित करने की मांग के साथ विधानसभा अध्यक्ष के पास पहुंचे थे, तो उन्होंने सीधा राहुल गांधी को निशाने पर लिया था और कहा था कि संविधान बचाने की दुहाई देने वाले दल बदलुओं की पीठ थपथपा रहे हैं। ऐसे में बीआरएस के विधायकों में मची भगदड़ से केसीआर की चिंता बढ़ गई है।
राजनीति में अब इसके चलते क्या उठक-पटक होती है वो तो समय ही बताएगा। अब देखना है कि तेलंगाना राज्य के लिए लड़े केसीआर कैसे कांग्रेस से अपनी पार्टी को बचाते हैं। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। देश दुनिया के तमाम बड़ी खबरों के लिए आप हमारे साथ बने रहिए और देखते रहिए न्यूज स्टेट।
न्यूज स्टेट अब व्हाट्सएप पर। खबरों के ताजा अपडेट के लिए न्यूज स्टेट के इस क्यूआर कोड को स्कैन करें।